रेफ्रिजरेशन सिस्टम में, एयर कंडीशनर सिस्टम में suction pressure, discharge pressure, standing pressure, back pressure, return Kya Hota Hai, जिन्हें नहीं पता उनके लिए कन्फ्यूजन होता है, इसलिए कंप्लीट वीडियो को देखते रहिए। आज इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक एक करके मैं बताऊंगा कि आखिर Kya Hota Hai ये suction pressure और Discharge Pressure और Standing Pressure, रिटर्न और जो कहते हैं return, back pressure, return pressure Kya Hota Hai ये आज कंप्लीट वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। जिन्हें नहीं पता है उनके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि जो नए फील्ड में आते हैं ना, मैं सपोज that मैं अपनी बात बताऊं, जब मैं काम सीख रहा था एसी का, तो जिसके साथ मैं काम करता था ना, 50-50 किलोमीटर की दूरी हम तय कर लेते थे, लेकिन मेरा क्वेश्चन नहीं ख़त्म होता था। तो इसलिए जो नए फील्ड में आते हैं ना, उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है हर एक चीज़ को जानना, क्योंकि उन्होंने किताब में पढ़ा है suction pressure, discharge pressure, standing pressure, back pressure, उन्होंने किताब में पढ़ा हुआ है, इसलिए जानने के इच्छुक हैं कि आखिर ये होता क्या है। तो देखिए इसमें होता क्या है, एयर कंडीशनर सिस्टम में, रेफ्रिजरेटर में, किसी भी में भी आपको ये ये देखने को मिलेगा, standing pressure, suction pressure, discharge pressure, हर एक जहां कंप्रेसर लगा हुआ है वहां देखने को मिलेगा, चाहे एसी हो या रेफ्रिजरेटर हो। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको पहले मैं बता देता हूँ, और हमारे पास एक गेज भी है, मैं दिखाऊंगा अभी आपको। देखिए एयर कंडीशनर सिस्टम में एक मोटा पाइप होता है, एक पतला पाइप होता है। ध्यान से समझिए, इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ जो बिल्कुल नए हैं, अभी फील्ड में नए आए हैं, उनको नहीं पता है, क्योंकि ना जो थोड़े पुराने होते हैं थोड़ा सा जानकारी होती है उन्हें, suction pressure, Discharge Pressure सबसे पहले पता हो जाता है। इसलिए जिन्हें नहीं पता है वो देखें वीडियो को कंप्लीट और समझें। एयर कंडीशनर सिस्टम में चाहे रेफ्रिजरेटर हो या फिर एयर कंडीशनर हो, स्प्लिट हो या फिर विंडो हो, स्प्लिट में तो आसानी से चेक कर सकते हैं, विंडो में थोड़ा दिक्कत होती है, उसे चेक करने के लिए उसे ब्रेजिंग करना पड़ता है, एक वाल लगाना पड़ता है, चार्जिंग वाल, तब आप चेक कर सकते हैं। लेकिन स्प्लिट एसी में आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। एक मोटा पाइप होता है, एक पतला पाइप होता है, आप इस तरह से देख सकते हैं। ये एक मोटा पाइप होता है, एक पतला पाइप होता है। स्प्लिट एसी के आउटडोर के पास में जो मैं बात कर रहा हूँ, ये सर्विस वाल्व लगा होता है, तो वहाँ पर मोटे पाइप में अगर आपको suction pressure चेक करना है तो सबसे पहले सक्शन की बात करते हैं। सक्शन, और एक चीज़ मैं और बता दूं कि suction pressure, back pressure, return, ये तीनों नाम एक ही हैं। कोई कहता है suction pressure, कोई कहता है बैक प्रेशर, कोई रिटर्न कहता है, ये तीनों नाम एक ही हैं। लेकिन Discharge Pressure और Standing Pressure ये दोनों अलग-अलग हैं।
तो जो मोटा पाइप है ना, वहाँ पर गेज को लगाएंगे अपने गेज को, जैसे मैं दिखाना चाहूँगा, ये होता है गेज। ये हमारे पास मैनिफोल्ड वाल्व है। ये ये देखिए यहाँ पर कलर कलर कोड दिया जाता है। ये लाल कलर जो होता है ना, ये हाई प्रेशर गेज होता है। ये ये जो ब्लू कलर का होता है ये लो प्रेशर गेज होता है। ब्लू वाला हमारा ख़राब हो गया है, इसलिए मैं रेड को ही यूज करता हूँ, यानी हाई प्रेशर को यूज करता हूँ मैं, क्योंकि ना इसमें लो प्रेशर हाई प्रेशर क्यों दिया गया है, देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा नज़दीक से, शायद देख पा रहे हूँ। इसमें 500 PSI का प्रेशर आप माप सकते हैं, इसमें 500 PSI का। और इसमें सिर्फ कहाँ तक होता है, 120 PSI तक यहाँ पर दिया गया है, सिर्फ 120 PSI आप देख सकते हैं, 120 PSI तक का प्रेशर इसमें नाप सकते हैं हम। तो suction pressure जब हम नापेंगे ना, तो लो प्रेशर से ही नापेंगे, क्योंकि लो प्रेशर में ही suction pressure नापा जाता है, लेकिन हाई प्रेशर में यूज करता हूँ क्योंकि ये मेरा ख़राब हो गया है। तो लो प्रेशर का जिससे भी नापना है आपको, उसके ठीक नीचे जो जो चार्जिंग लाइन लगा है आप देख सकते हैं, ये ये चार्जिंग लाइन रेड वाला, ठीक इसके मीटर के नीचे जो लाइन लगा है, ये सीधा हम लगाएंगे कहाँ पे, सक्शन लाइन पे। एयर कंडीशनर के जो आउटडोर होता है वहाँ पर सक्शन लाइन में इसको लगाएंगे हम। लगाएंगे वो भी कैसे कि हमारा रनिंग पोजीशन में होना चाहिए system, air conditioner system running position में होना चाहिए। अब उसके बाद जो प्रेशर इसमें बताएगा, अगर आर ट्वेंटी टू है तो साठ का प्रेशर बताएगा, अगर four R four one zero है तो एक सौ दस एक सौ बीस का प्रेशर बताएगा, आर थर्टी टू है तो एक सौ पंद्रह का प्रेशर बताएगा। प्रेशर के लिए भी ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ कि कौन से रेफ्रिजरेंट का प्रेशर कितना है, उसको नहीं देखें वीडियो को तो जाइए आई बटन में फ्लैश हो रहा है, वहाँ से क्लिक करके, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देखिए। तो इसमें ये लगाएंगे और रनिंग पोजीशन में जो प्रेशर इसमें रीडिंग, जो प्रेशर यहाँ पर बताएगा वो हमारा बैक प्रेशर होगा, वो हमारा suction pressure होगा, वो हमारा रिटर्न होगा, ठीक, जो प्रेशर बताएगा। अगर आर ट्वेंटी टू की बात करें, आर ट्वेंटी टू अगर है सिस्टम में और रनिंग पोजीशन में लगाते हैं तो इसमें पचपन से लेके साठ पैंसठ पी एस आई का प्रेशर बताएगा इसमें, तो वो बैक प्रेशर होता है। अब ब्रेक बैक प्रेशर हमारा हो गया। अब हम बात करते हैं कि Discharge Pressure Kya Hota Hai. Discharge Pressure, वैसे देखिए रेड की जगह पे हम नीला वाला बैक प्रेशर नापने के लिए हमेशा ध्यान रखें, बैक प्रेशर नापने के लिए नीला वाले का यूज करें क्योंकि ये लो प्रेशर गेज है।
और ये हाई प्रेशर गेज है। हाई प्रेशर गेज यूज किया जाता है जहां 120 से ज़्यादा का प्रेशर हमें नापना है, वहां पर हाई प्रेशर गेज का यूज किया जाता है, क्योंकि इसमें 450 पीएसआई है। आर फोर वन जीरो तक का Discharge Pressure आप इससे नाप सकते हैं, क्योंकि आर फोर वन जीरो का Discharge Pressure 400 से 450 पीएसआई के आसपास में होता है, तो इस इससे नाप सकते हैं। अब देखिए, Discharge Pressure नापने के लिए अगर आर ट्वेंटी टू है तो ढाई सौ से तीन सौ पी एस आई के बीच में होता है, तो आप लो प्रेशर से आप ये नहीं नाप सकते, क्योंकि उतना इसमें रीडिंग ही नहीं दिया गया है। और इसमें 500 पी एस आई तक दिया गया है, इसलिए Discharge Pressure वो भी चलते हालत में आपको नापना है, तभी आप Discharge Pressure नाप सकते हैं। कैसे Discharge Pressure नापने के लिए आप देख सकते हैं, ये पतला पाइप जो है, जो सक्शन लाइन सक्शन लाइन जो हमारा मोटा पाइप है ये सक्शन लाइन होता है, जो पतला पाइप है वो लिक्विड लाइन होता है, डिस्चार्ज लाइन होता है, दोनों का एक ही नाम है। लिक्विड लाइन कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग डिस्चार्ज लाइन कहते हैं। ये पतला पाइप यहाँ पर हम पतले पाइप में लगाएंगे इसको। ये हमारा गेज के नीचे जो ठीक नीचे बीच वाला कॉमन होता है, ध्यान में रखिए, बीच वाला हमेशा सिलेंडर में लगाया जाता है। गैस चार्ज करने के लिए जो सिलेंडर होता है वहाँ सिलेंडर में लगाया जाता है बीच वाला। और ये जो है ये ये वाला हाई प्रेशर आप चाहे एयर कंडीशनर में यूज करें, रेफ्रिजरेटर में यूज करें, या फिर डिस्चार्ज सक्शन किसी में भी यूज करें, बीच वाला कॉमन होता है, ये ध्यान में रखना है। अब पतले पाइप में हम लगाएंगे, लेकिन डिस्चार्ज Discharge Pressure मापने के लिए एयर कंडीशनर सिस्टम में दोनों में वाल दिया होना चाहिए। किसी किसी एसी में, स्प्लिट एसी में, पतले वाले में लिक्विड लाइन में नहीं दिया जाता है, सिर्फ मोटे पाइप में सक्शन लाइन में ही दिया जाता है। तो अगर एक में ही सिर्फ दिया गया है तो आप उसे नहीं नाप सकते, Discharge Pressure नहीं नाप सकते। तो अगर दिया गया है तो पतले पाइप में इसको लगाना है और चलते हालत में एयर कंडीशनर रनिंग पोजीशन में होना चाहिए। उसके बाद जो प्रेशर यहाँ पर शो करता है वो हमारा Discharge Pressure होता है। अगर आर ट्वेंटी टू की बात की जाए तो आर ट्वेंटी टू ढाई सौ से साढ़े तीन सौ, सवा तीन सौ पी एस आई के आसपास, तीन सौ मान लीजिए, तीन सौ पी एस आई के आसपास में उसका Discharge Pressure होता है चलते हालत में। ये तो हो गया हमारा Discharge Pressure. अब हम बात करते हैं कि हमारा Standing Pressure Kya Hota Hai. सक्शन और डिस्चार्ज हमारा हो गया। Suction pressure जो है ना, वो Standing Pressure, suction pressure हमारा और Discharge Pressure रनिंग पोजीशन में नापा जाता है, एयर कंडीशनर चल रहा हो। और स्टैंडिंग प्रे, प्रेशर जब हम मापते हैं, स्टैंडिंग मतलब खड़ा हुआ, रुका हुआ, तो जब Standing Pressure हम मापेंगे ना तो वहाँ पर क्या होगा कि हमारा सिस्टम रुका हुआ होना चाहिए।
स्टैंडिंग पोजीशन में होना चाहिए, रेफ्रिजरेंट अपनी अपनी जगह पे रुका हुआ हो, इंडोर में अपनी जगह पे रुका हुआ हो, आउटडोर में रेफ्रिजरेंट अपनी जगह पे रुका, रुका हुआ हो, और पूरे लाइन में से लिक्विड लाइन में और सक्शन लाइन में जो पाइप है पूरा उसमें अपनी जगह पे रुका हुआ हो रेफ्रिजरेंट। उस समय जब हम ये गेज लगाएंगे तो वहाँ पर सक्शन लाइन में लगाएंगे, मोटे पाइप में इसको लगाएंगे, जो प्रेशर यहाँ पर शो होगा वो हमारा Standing Pressure होगा। जैसे मानिए कि आर ट्वेंटी टू है सिस्टम में, तो वहाँ पर एक सौ पाँच, एक सौ पचास पी एस आई उसका Standing Pressure होता है आर ट्वेंटी टू का, तो एक सौ पचास पी एस आई यहाँ पर दिखाएगा। तो ये होता है तरीका कि ये हमारा होता है कि pressure, suction pressure, discharge pressure और बैक प्रेशर और Standing Pressure, इस तरह से आप नाप सकते हैं। और इसे कहते हैं कि I hope कि आप समझ गए होंगे कि प्रेशर Kya Hota Hai एयर कंडीशनर सिस्टम में। फिर भी अगर कुछ भी इसके बाद भी कुछ भी पूछना हो कि कौन से रेफ्रिजरेंट का प्रेशर कितना होता है और ये वो जो भी दिमाग में है कुछ भी आप कभी भी मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द वीडियो के माध्यम से या फिर कमेंट बॉक्स में ही मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।